आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं that is constituent assembly. India में कैसे Constituent Assembly बनी थी, कौन-कौन उसका मेंबर था, कितनी कमेटीज थी, कितने दिन में बनी थी, कौन सी तारीख को बनी थी, ये सब बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। इसका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को देखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सभी competitive exams के लिए कि किस तरीके से Constituent Assembly भारत में बनी थी। देखो, सबसे पहले स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। मेरी वीडियोस में आपको हर चीज़ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही मिलेगी। Idea of forming the Constituent Assembly सबसे पहले आया था एम एन रॉय के दिमाग में। M N Roy communist party के नेता थे और इन्होंने बोला था कि एक Constituent Assembly या एक संविधान सभा भारत के लिए होनी चाहिए। भारत में एक संविधान सभा हो जिससे वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशन बना सकें। उसके बाद कांग्रेस ने इस डिमांड को ऑफिशियल कर दिया इन द ईयर 1935। कांग्रेस ने अब ऑफिशियल बोला कि नहीं, हमें कॉन्स्टिट्यूएंट, Constituent Assembly चाहिए ही चाहिए। 1938 में जवाहरलाल नेहरू ने रिकमेंड किया कि Constituent Assembly में जो भी इलेक्शन होगा, जो भी लोग Constituent Assembly में बैठेंगे वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे होगा। मतलब कि कोई भी यहाँ पे सभी लोग इलेक्शंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। 1942 में सर स्टैफोर्ड क्रिप्स भारत आते हैं। 1942 में स्टैफोर्ड क्रिप्स भारत आते हैं। अब यहाँ देखो क्या है, थोड़ा सा बैकग्राउंड में चलेंगे तो आपको याद होगा कि 1939 से 1945 के बीच में सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो रहा था। तो क्रिप्स प्रपोजल आता है यहाँ पे। जब मैं हिस्ट्री के लेक्चर्स अपलोड करूँगा तो उसमें आपको मिलेगा कि स्टैफोर्ड क्रिप्स भारत आते हैं और वो इंडिया को बोलते हैं कि that, uh, told Congress that British government frame the Constituent Assembly after the World War two. Cripps proposal ने यहाँ पे ये, क्रिप्स ने यहाँ ये बोला कि भाई आप हमारी यहाँ मदद कीजिए, हम आपके लिए Constituent Assembly बनाएँगे। कब बनाएँगे? वर्ल्ड वॉर टू के बाद बनाएँगे। अब जब बात ये हुई कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद आप Constituent Assembly बनाओगे तो उस सब पता नहीं वर्ल्ड वॉर टू कब खत्म होगा, हो सकता है वो 1960 में जाए खत्म हो, हो सकता है वो 10 साल चलता रहे। तो गांधी जी ने इस क्रिस, स्टैफोर्ड क्रिप्स प्रपोजल को बोला था एक post dated cheque, most important again, कि किस प्रपोजल को गांधी जी ने बोला था एक पीडीसी, पोस्ट डेटेड चेक, वो बोला था क्रिप्स प्रपोजल को। क्रिप्स प्रपोजल भारत कब आया था? अगेन इंपॉर्टेंट, इन 1942। ये सब चीजें हमें याद रखनी है। ओके, अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है NTSE के लिए, इससे एक क्वेश्चन आता ही आता है ये वाला।
कि Constituent Assembly भारत में फाइनली कैबिनेट मिशन प्लान से बनी थी। Cabinet mission plan basically Bharat आया था 1946 में आया था, ठीक है। इसमें कौन-कौन लोग आए थे? इसमें आए थे sir Pethick Lawrence, sir A V Alexander और सर स्टैफोर्ड क्रिप्स, फिर से भारत आए। अब इन्होंने यहाँ बोला कि भाई Constituent Assembly हम बना देंगे आपकी, तो कैबिनेट मिशन प्लान से, I repeat cabinet mission plan से Constituent Assembly बनी भारत के अंदर। अब देखो ये फिर एक कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होता है कि टोटल स्ट्रेंथ कितनी थी। टोटल स्ट्रेंथ का जब भी बात आएगी तो हमारा आंसर हमेशा होगा 299 मेंबर्स। वो मैं बताऊंगा कैसे। हमें एक ही चीज याद रखनी, जब भी टोटल स्ट्रेंथ की बात आएगी हमारा आंसर होगा 299 मेंबर्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पे टोटल स्ट्रेंथ 389 है, ऐसा इसलिए था जो 299 के बाद 299 जो हमारी स्ट्रेंथ थी वो आफ्टर पार्टीशन है और 389 बिफोर पार्टीशन है। ये ध्यान रखना है, 389 हमारी बिफोर पार्टीशन है, पार्टीशन से पहले, भारत के बंटवारे से पहले तो थी 389 और भारत के बंटवारे के बाद कितनी हो गई 299। जब भी क्वेश्चन आएगा कि total strength of the Constituent Assembly, हमारा आंसर क्या होगा 299। ये याद रखना है, हमारा आंसर क्या होगा 299, ठीक है, क्लियर है ये, ओके। अब देखो इस 389 में 296 आपके ब्रिटिश इंडिया के लोग थे, 93 आपके प्रिंसली स्टेट्स के लोग थे। 296 from the British India and 93 from the princely state, ठीक। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट अगेन है कि Mahatma Gandhi and Mohammad Ali Jinnah not the part of Constituent Assembly. Mahatma Gandhi और मोहम्मद अली जिन्ना इस Constituent Assembly के पार्ट नहीं थे, उन्होंने Constituent Assembly में पार्टिसिपेट नहीं किया। क्लियर है? तो अगेन इंपॉर्टेंट पॉइंट इस पे, इस स्लाइड पे वो क्या दिखाई दे रहा है कि Constituent Assembly किससे फ्रेम हुई थी? बाय कैबिनेट मिशन प्लान। और किस चीज को गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक बोला था? It is Cripps proposal. Most important question है रिलेटेड टू Constituent Assembly. अब आगे चलते हैं। अगेन पूरी की पूरी सारी स्लाइड्स इंपॉर्टेंट है, आराम से देखें, कोई जल्दबाजी नहीं है। First meeting of the Constituent Assembly कब हुई थी? Ninth of December 1946। Ninth of December 1946 इसको अटेंड किया था 211 मेंबर्स ने दिल्ली के अंदर। तो पहली मीटिंग Constituent Assembly की होती है 9 दिसंबर को, इसे अटेंड किया था 211 मेंबर्स ने दिल्ली के अंदर। इसको चेयर किया था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि टेम्पररी मेंबर बने थे इसके, ठीक है, सबसे बड़े थे, सीनियर थे, तो इन्हें टेम्पररी मेंबर बनाया था सच्चिदानंद सिन्हा को। देखो इस स्लाइड पे यहाँ पे हमें तीन चीज़ें याद रखनी, 9 तारीख, 11 तारीख और 13 तारीख।
नौ तारीख को जब पहली मीटिंग हुई, नौ तारीख को पहली मीटिंग हुई तो उसमें टेम्पररी रूप से जो चेयरमैन बना दिए गए वो बनाए सच्चिदानंद सिन्हा। उसके बाद मैंने अगली डेट लिखी ग्यारह तारीख। ग्यारह तारीख को फिर से मीटिंग हुई, इलेक्शंस हुए और इलेक्शन में देखा गया कि ये तीन लोगों के नाम सामने आए। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने president of the constituent assembly. अगर हमसे कोई पूछे president of constituent assembly, answer is Rajendra Prasad. अगर कोई पूछे टेम्पररी चेयरमैन तो answer is Sachchidananda Sinha, not to be confused. S C Mukherjee vice president of the constituent assembly and B N Rao constitutional adviser to assembly. ये हमें याद रखना है कि Rajendra Prasad president of constituent assembly, S C Mukherjee vice president of constituent assembly and B N Rao is constitutional adviser to the assembly. तो इस स्लाइड में हमें क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है, पूरी स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाली, इस पूरे को याद रखना है बहुत अच्छे से, कहाँ मीटिंग हुई, कब हुई। ये तीन भैया डेट याद रखना है, नौ, ग्यारह और तेरह। नौ, ग्यारह और तेरह ध्यान रखनी है Constituent Assembly में। नौ दिसंबर, ग्यारह दिसंबर, थर्टीन दिसंबर, ninth of December, eleventh of December, thirteen of December. Clear है? आगे चलते हैं। अब देखिए थर्टीन्थ दिसंबर, मैंने बोला था ना नौ तारीख को क्या हुआ था, रिपीट करना दिमाग में। ग्यारह को क्या हुआ था, रिपीट करना है। अब तेरह को क्या होगा, तेरह को देखिए, तेरह को क्या हुआ था। तेरह को जवाहरलाल नेहरू ने एक ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन इंट्रोड्यूस किया था। जवाहरलाल नेहरू ने एक ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन इंट्रोड्यूस किया था। इस ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन का मतलब क्या है, नाम से क्या लग रहा है, ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन क्या हो सकता है? इसका मतलब यह है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन का कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन का एक बेस, कॉन्स्टिट्यूशन का एक बेस कि कैसे हम अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, क्या-क्या चीज़ें हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन में रखेंगे। That is objective resolution introduced by Jawaharlal Nehru on thirteenth December one nine four six. यहाँ चीज़ें क्लियर हो रही हैं आपको। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से क्वेश्चन आ क्वेश्चन आ सकता है, जवाहरलाल नेहरू ने दिया था या फिर मोतीलाल नेहरू ने दिया था, गांधी जी ने दिया था, इस टाइप से ऑप्शंस मिल सकते हैं। Again very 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 important, total number of members in the constituent assembly, मैं पहले ही बोल चुका हूं, हमारा आंसर हमेशा क्या होगा, टू नाइन नाइन मेंबर्स। क्या होगा, two ninety nine members. Total time कितना लगा, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन, two years eleven months and eighteen days. और इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए लगभग सिक्सटी फोर लाख रुपीस का खर्चा आया था, चौंसठ लाख रुपए खर्च हो गए थे। ठीक, यहाँ तक क्लियर है। बहुत आराम से वीडियो को देखना है, फिर से रिवाइज करना है, बार-बार करना है, इससे क्वेश्चंस बहुत मिलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब भैया ये कमेटीज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है, कमेटीज को याद रखना है। कमेटीज को याद करने का तरीका समझना, कैसे याद करनी होगी अगर आप लोग वैसे कर पाओ तो। देखो सबसे पहले ये उठाओ, ड्राफ्टिंग कमेटी, ड्राफ्टिंग कमेटी पूरे देश को पता है कि अपने श्री बी आर अंबेडकर जी ने ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे। ये, ये तो सभी को पता है ना ड्राफ्टिंग कमेटी, तो अभी इसे भूल जाओ, ये सब जानते हैं, सबको पता है। ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे बी आर अंबेडकर। ये कब आई थी? 29 अगस्त 1947 को। इतना ये सबको पता है, इसमें कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। अब देखो, आप सबसे पहले ये वाली, ये वाली और ये वाली तीन कमेटी देखिए नेहरू की, नेहरू जी की। Union power committee Jawaharlal Nehru, union constitution committee Jawaharlal Nehru, states committee Jawaharlal Nehru. आपको ये एक साथ याद करनी है। देखो यूनियन का नाम आ रहा है, यूनियन मतलब क्या होता है, एक तरीके से सेंट्रल, और सेंट्रल का नाम आ रहा है तो वहाँ नेहरू जी का नाम आएगा ही। याद करने के तरीके हैं अपने अपने। यूनियन, यूनियन और स्टेट भी क्या होता है, India is a union of state, तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो। तो union power committee, union constitution committee and states committee याद हो गया। ये बहुत आसान था, दो मिनट में याद हो गया होगा। तो हमें क्या क्या याद हो गया? ड्राफ्टिंग कमेटी हमें याद हो गया B R Ambedkar, union power committee याद हो गया जवाहरलाल नेहरू, फिर यूनियन वाला याद हो गया जवाहरलाल नेहरू, और India is a union of state again Jawaharlal Nehru. यहाँ तक हमें याद हो गया, बहुत अच्छी बात है, बहुत कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो प्रोविंसेस की जब बात आएगी, जब स्टेट्स की बात आएगी, तो हमें पता है सरदार पटेल जी ने बहुत मेहनत करके सारे स्टेट्स को यूनाइट किया था। तो प्रोविंसेस की जहाँ बात आ रही ना, वहाँ पटेल जी का नाम आएगा, या फिर जहाँ पे कोई ट्राइबल एरियाज की बात आ रही है वहाँ पे पटेल जी का नाम आएगा। बस इतनी जगह नाम आया। एक तो प्रोविंसेस की कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी में और एक एडवाइजरी कमेटी में आया है on minorities and tribal and excluded areas. ठीक है, ये हमें याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट भी है और ये हमें याद भी रखने की जवाहरलाल नेहरू आए थे आपके। जवाहरलाल नेहरू कब आए थे? तीन कमेटीज जवाहरलाल नेहरू की थी। कौन कौन सी? Union power committee, union constitution committee and states committee. ये हमें याद रखना होगा, तो आप आसानी से सब कुछ याद रखोगे। और फिर उसके बाद आएगा प्रोविंसेस की जब बात आएगी तो सरदार पटेल, प्रोविंसेस की बात आएगी देन सरदार पटेल। और अब क्या बच रहा है, अगर आप देखो सबसे होशियारी वाली कमेटी, रूल्स बनाने हैं, रूल्स, तो रूल्स कौन बनाएगा? राजेंद्र प्रसाद। और स्टीयरिंग कमेटी, ये दो आपकी उनकी हो गई। किसकी? ये दो कमेटीज किसकी हो गई आपकी? ये दो कमेटी हो गई आपकी राजेंद्र प्रसाद की। मैं आपको जस्ट याद करने का तरीका बता रहा हूँ कैसे आप याद कर पाओगे इसे, तो हमें याद रहेगा, ये सब कुछ भूलना नहीं है बिल्कुल भी।
ठीक है, again union, union and states Jawaharlal Nehru. Drafting सभी को पता है बी आर अंबेडकर। प्रोविंसेस की पटेल और ट्राइबल की पटेल, पटेल जी। और रूल्स वाली कमेटी जो है या स्टीयरिंग कमेटी राजेंद्र प्रसाद। हो गया यार, कोई ज़्यादा टेंशन नहीं पालनी है, ठीक, क्लियर है। आगे चलते हैं, अब ड्राफ्टिंग कमेटी के अंदर घुसते हैं। ड्राफ्टिंग कमेटी में सात मेंबर्स थे टोटल। ड्राफ्टिंग कमेटी में हमारे सात मेंबर्स थे, सेवन मेंबर्स थे। अगर उसमें आपको याद हो, अगर आप याद रखो इस चीज़ को, तो इसमें सबसे पहले चेयरमैन जो थे वो अपने अंबेडकर जी थे, बी आर अंबेडकर। ठीक है, याद रहेगा ये। बी आर अंबेडकर कौन थे? चेयरमैन थे इसके, और बाकी ये इसके मेंबर्स हैं Gopal Swami Ayyangar, Iyer, K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, Madhav Rao and T T Krishnamachari. ये सेवन मेंबर्स की थी ड्राफ्टिंग कमेटी में, सेवन मेंबर्स थे आपके। ये आपको याद रखनी है। कभी-कभी क्वेश्चंस आपके आते हैं इंटरिम गवर्नमेंट से कि अगर इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी, जो हमारी पहली गवर्नमेंट थी, फर्स्ट इंटरिम गवर्नमेंट, वैसे मैं उसके वीडियोस अपलोड करूंगा आपको, लेकिन जब इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी उस समय क्वेश्चन आता है कि रेलवे मिनिस्टर कौन था। अगर इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी तो रेलवे मिनिस्टर उसमें थे आपके आसफ अली। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। रेलवे मिनिस्टर थे आपके आसफ अली, ये याद रखना है आपको बस। बाकी तो मैं इसकी वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपको उसमें सब कुछ मिलेगा कि कैसे कैसे इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी और क्या-क्या हुआ था, लेकिन तब तक के लिए बस मैंने बताया रेलवेज याद रखिए आसफ अली। ठीक, ये सेवन मेंबर्स की कमेटी याद हो गई आपको। इसे याद करना आसान है, इसको याद करने का तरीका देखिए, अंबेडकर तो सभी को पता है, ठीक है, अय्यंगर अय्यर मुंशी, ऐसे याद कर लीजिए, अय्यंगर अय्यर एंड मुंशी जी, ये हो गए तीन मेंबर्स, और इन्हें तीन को याद कर लीजिए, बस हो जाएगा याद। उसके बाद आगे चलते हैं, और भाई जो कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बना, अडॉप्ट किया गया, वो किया गया 26 नवंबर 1949 को। कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बन चुका था, कब बन गया था? 26 नवंबर 1949 को, ये हमें याद रखना है। तो कॉन्स्टिट्यूशन हमारा अडॉप्ट कब हुआ था? 26 नवंबर 1949 को। और हम उसे फोर्स में कब लेके आए थे? फोर्स में लेके आए थे 26 जनवरी 1950 को। ऐसा क्यों हुआ था? ऐसा क्या हुआ था कि हमने अडॉप्ट तो कर लिया था 26 नवंबर को, पर फोर्स में लेके आए थे 26 जनवरी 1950 को। दो महीने क्यों वेट किया था? अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है कि 395 आर्टिकल्स थे ओरिजिनली, 22 पार्ट्स थे एंड 8 शेड्यूल थे।
अब हमारे लगभग 448 आर्टिकल्स हैं, 12 शेड्यूल हैं एंड 25 पार्ट्स हैं। ये हमें याद रखना है, ठीक है, याद रहेगा। हमारे टोटल नंबर ऑफ शेड्यूल कितने हैं? 12 हैं। ओरिजिनली कितने थे? 8 थे, ठीक है, याद रखना है ये। अब देखो ऐसा क्यों हुआ था कि 26 नवंबर 1949 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट हो गया था, पर वो जाके फोर्स में आया 26 जनवरी 1950 को। ऐसा हुआ था कि 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज डे हमने सेलिब्रेट किया था लाहौर में, लाहौर सेशन इन दिसंबर 1929। ऐसा हुआ कि नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट आई थी 20, थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं, 1928 में नेहरू रिपोर्ट आई। नेहरू रिपोर्ट में नेहरू जी ने ब्रिटिशर्स को ये बोला था कि भाई ऐसा है, आप हमें डोमिनियन स्टेटस दे दीजिए और इसका जवाब हमें एक साल में दीजिए। अब सब लोगों ने ये उनसे बोला कि आपने डोमिनियन स्टेटस की मांग क्यों करी। डोमिनियन का मतलब क्या होता है कि मेजर मेजर चीज़ें ब्रिटिशर्स के पास ही रहेंगी, हाँ अपनी एक लेजिस्लेटिव असेंबली होगी। जब एक साल तक कोई डिसीजन नहीं आया तो सब लोग बहुत खुश हुए। उन्हें लगा कि अब तो हमें कोई डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए। तो पूर्ण स्वराज की वजह से उन्होंने 26 जनवरी 1930 को अपना डिक्लेयर किया पूर्ण स्वराज दिवस। और पूर्ण स्वराज में उन्होंने रावी नदी के किनारे जाके झंडा फहराया और बोला कि अब हमें पूर्ण स्वराज दिवस चाहिए। तो इस 26 जनवरी 1930 वाले दिन को मेमोराइज करने के लिए हम 26 जनवरी 1950 को अपना रिपब्लिक डे मनाते हैं, याद रहेगा ये। और लॉर्ड विस्काउंट साइमन ने बोला था इस पूरी Constituent Assembly को a body of Hindus. I hope आपको Constituent Assembly समझ आई होगी। इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। पढ़ाई को इसी तरीके से एंजॉय करते रहिए। Okay, thank you class.